कर here ह्टेले हूं नमस्कार आपका स्वागत है हमारे यूटूब चयनल स्टभी सरकल 300 30 में साथ हूं आपका बहुत बहुतkovय हमारे इस चैनल के सीरीज में साथ क को भोड़ा दें कि मांधियम से लगतार आपको आईट्याओ लेक्रच थीन उकाल साथ लगाई जा रहा है और साथी साथ यूपी आर बीना टीजी टू और यूपी पिसे टीजी टू के प्रेविए सियर के कोश्चन्स भी कराया जा रहा है तो उसाथी में यह पहली पर हमारी यूटुब चैनल इस्टडी जरगल 306 पर विजिट कर रहा है तो सबसे पहला काम कि आप हमारे इस्टडी सेगल 306 को सब्सक्राइब कर लिजिए और साथी सब बेल आइकन को भी प्रेस कर लिजिए जिसे आपको हर एक नोटिपिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचा है और लगतार आप परतियों की परचाओं में तैयारी में लगे रहे हैं जातियों कि यह जो टॉपिक है बहुत ही अच्छा है और तिंग चेप्टर से यह टॉपिक लिया गया है सत्यों में बता दूं यदि आपने हमारे पुराने वीडियों को वाच ने किया था आप मारे पुराने वीडियों को वाच करने के लिए श्टेड़ी सरकत 3060 को सब्सक्राइब करें लिजिए और उसके प्लेलिष्ट में पढ़िए हैं आडिया एलेक्टिशिंग के लास वा बारे में आपको बताते हैं तो आए चलते हैं यह अर्थिंग चेप्र के अब्यक्टिव कोश्चन की सीरीज रहेगी तो इस सीरीज में कम 20-25 कोश्चन आपको देखने के लिए मिलेंगे यह सीरीज में बहुत ही इंपॉर्डन कोश्चन होंगे जो आपके आइडिया इलेक्र करने के लिए पहुत लब दखाता है ज्यां सात्यों जो हमार अर्थ कंड़क्ट्र होता है किसको प्रिजवी में परिसीद करने के लिए उ시के अपसर नमबर 8 होगा। करने के लिए और्थ करने के लिए और्थ कंड़क्टर का प्रयोग कि आ जाता जाता है दूसरा फ्रस्थी या ने की हमते करें 2.2 mm2 का होना चाहिए कापर का ता जो घरेलु वारिंग में अर्थ की रूप में पर्योग किया था है उसकी जो मुटाई होने चाहिए 2 mm2 की होने चाहिए यानि कि इनहोने पूछ रख गात में वता दू है यान में रख लेना है याद में जय्याइन रख लेना है इसके पूरी तशाही जो ध Cor होती है दिकला है उसका किलों फरती तो होता है फिर फिर बा उसनिओं कि पाइप-की बात कर रहा है जाहें है कि अज हमारा उस gratis ॐ में जो हमारा पाइब और रही ऐए कि इने दना видео छाहिए तो मैं बता दू 38 mm होना चाहिए कितना 38 mm की मुटाई का आपका pipe और दिंग होना चाहिए फिर अगला प्रस नमरा plate और तिंग में plate electrode का का कार कितना होता है तो साथी मैं बता दू प्लेट के लिए आपको मैं बता आता 60 गुड़े 60 और यह दिकापर का है तो 3.30 और यह दिक है आपका जी आई का थे 6.30 यह वन फाइब होता है इतनी होती है यह बता दू यहां पे वह लिए अर्थिंग प्लेट का इलेक्टोड की बात किया है तो क्या होगा आपका 60 x 60 cm की अकार का होना चाहिए आनि कि आपसर नमर डी विल भी राइट 6 x 6 cm यह दिकिसी मसीन आदिको जो और थे लेक्टोड अस्थापित किये जाए तो उनके बीच की दूरी लेक्टोड की लंबाई के धाई मीटर है तो कितनी कितना से कम नहीं होना चाहिए उन्होंने पूछ रखा है तो मैं बता दूं यह दो गुने से कम नहीं होना चाहिए यानि कि आपसर नमर सी विल भी राइट तू गुना अब आई चलते हैं अगला मारा प्रस्ण है किसी बॉक्करण की दात्रीक बाड़ी को अर्थ से सन्यूसित करने का क्या उत्वे से होता है को यह करन को और दों को सी मित करना यह कोई मतलब नहीं को मतलब नहीं बराव कि पर वाह कर बडाओ को समप्द करना यह होता है एक किसी मेटेलिक बाड़ी से अगर अर्थ कर रहा है तो अर्थिंग कमें का में होना चाहिए कि जटका से बचाना यानिकि आपसर नमर सी विल विराइट बिद्धु जटका लगने की संपाउना को समप्त करना ही दात्रीक बाड़ी यानिकी मेटेलिक बाड़ी को अर्थ किया जाता है फिर अगला हमरा प्रस्थ है तावे की अर्थ इलेक्टोड प्लेड की मुटाई कितना से कम नहीं होना चाहिए जिया साती ने भी बagnia question लिया है इन्हुन ने पोच्छ रखा है जो क कापर हथा है कापर का जो एलेक्टोड होता है उसकी मुटाई कितनी होना चाहिए, तो मैंने अभी भी बताया कि जो कापर की प्लेट रुती है, 60 by 60 cm और उसकी जो मुटाई होने चाहिए, कापर की 3.15 mm कि होना चाहिए, यानि कि आपसर नुम्बर B will be right 3.1 mm की मुटाई की होने चाहिए, इलेक्टोड की मुटाई होने चाह सकता है, तो मैं बता दू कापर का 6.3 mm होता है, 6.3 mm कापर का होता है, और 3.1 mm किसका होता है, कापर का, यहां पर कापर का पूछा यानि कि आपसर नुम्बर B will be right, पिर अगला हमरा प्रस्न है, कि और तोड के परतिरोध को स्विकार अस्तर तक कम किया जा सकता है, जी है सदिव, किसके द्वारा स्विकार अस्तर तक कम किया है वक्ता है, तो मैं बता दू, पिछली वीडियो मैंने बताया था कि जो अर्थ का जो रेजिस्टेंस कम करना है, उसको कम करने के लिए कई नहीं हम अपना आए जाते हैं, पानी डाले के, प्लेट के तपल बढ़ा के, या अनेक इलेक्ट्रोड को समांदर करम में जोड़ के, तो मैं बता दू क सकते हैं, प्लेट का बढ़ने के बाद कि अढ़ने के बाद किया था, और तो प्लेट के लिए गार्ड परजान कर सकते हैं, यानि कि अनेक अर्थ-अर्थ को समांदर करम में जोड़ जहते हैं तो मैं बता दूँ और तीनों ऑपसन क्या होंगे आपके गलत हो जाएंगे जोड़ दिया जाए तो और तीनों किया होगी आपके जोड़ दिया तो अर्थिंग यूक्त उपकरण को किससे बचाता है तो सातिमों मैं बता दूं कि लीकेज करण से नहीं बचाता है ब्रेकडाउन वोल्टेज से नहीं बचाता है जो बज़पात होता है आकासी बचाती से इर्थिंग कर दिया है तो मैं बतादूं कि यह किससे बचाता है वजरपात यहांब ईल्टेज से बचाने का काम करता है तो सप्राइट प्रस्ना है प्लेट अर्दरम का मैं निद्सक नहीं होना तदा पिछले वीडियो और पिछले कोशन्स में मैंने बता है कि प्लेट का इलेक्टूर होता है वो 60-60 cm का होना चाहिए यह आपको रट लेना है यानिकि अप्सर नबर डी विल विराए यदि 30-30 cm के पुझा यह होता है पाइप के लिए होता है पाइप के लिए यह क्या होता है गड़ा होता है लेकिन यहां पे यह होगा आपका प्लेट अर्थिंग की बात क्या है यानिकि 60-60 cm का इलेक्टूर का कारणा चाहिए कम सगन 60-60 का और अगला हमारा प्रस्न है किसी उपकरण की धात्रिक बाड़ी को और से सनोजित करने का क्य उद्द्य से होता है क्या मतलब होता है तो साती हो मैं बता दूं कि आपको कोई भी मेट्रीक बाड़ी से यदि आप और तिंग कर रहे हैं तो में मुद्दा उसका होता है एलेक्ट्रिक सॉक्त लगने की संभावना को कम करना यानिकि अप्सन नमर सी विल विराइट इलेक् कब ट्राइब करना अनुसार क्या तो मैं बता दूं कि यहाई स्कूल कैनुसार जो आर्थिंग क्लर कोड हो और चाहिए यह वहरा होना चाहिए यह प्सन नमर सी विल विराइट इसमें पर यह बिश रहा है रंग की बात कि रहारा तारक कि रहारा यानिकि हर रा हर जो होता है आपका अर्थिंग के लिए अर्थिंग के जो आवायर होता है वो आयस के इंसार हरा होना चाहिए यानिकि अफन भी विल भी राइट ग्रीग फिर अगला हमारा अंतराश्टी मानक IEC 60364 में दो अच्छरों वाले कोड का परियोग करते हुए अर्थिंग ब्योस्ता को कितने भागों में बाटा है यहां साथियों अर्थिंग ब्योस्ता को कितने भागों में बाटा गया है वहती लाजवा कोश्चन है वहती ब्यात्रिंग कोश्चन है तो मैं बता दूं अर्थिंग ब्योस्ता को तीन भागों में जनली बाटा गया है यानि कि आ पाइप और राड आर्थिंग के लिए मैं बखुबी एक्स्प्लेशन अपने पुराने वीडियो में कर रखा है और वहां पर मैंने बताया था कि अगर गड़ा खोद रहे हैं या पाइप को डाल रहे हैं तो उसकी जुग लंबाई होना चाहिए डाए मीटर से कम नहीं होना चाहिए या आप से जाने कि अप्सन नमर डी विल विराइट डाए मीटर से कम नहीं होना चाहिए फिर अगला मरा प्रस्तन है जब अर्थिंग के लिए जब अर्थिंग के लिए पाइप इलक्ट्रोट का उप्योग किया जाना हो तो इसे अस्थापित करते समय इसका नीच विल विराइट पायप सेंटी मिटर से उपर रखना चाहिए जिससे आप आसानी से पानी डाल सके पानी डालने से यह वह अनमी बरतरार रहेगी इसलिए यह जो फनल होता आपका इम्रम में पाइप करते हैं तो इसका इंटर्ण डायमीटर कितना होना चाहिए विसका इंटरनल प्रतिरोज का मान कितना होना चाहिए जब मैं पुराने अपने पिछली वीडियो में अरतिंक अच्छेटर इस्टार्ट किया था तो वहां पे तीसरा टापिक ही मैंने आपको बताया था तीसरा टापिक आपको मैंने बताया था कि पावर इस्टर सनु का परतिरोट कितना होना चाहिए तो मैं बता दूँ कि 0.5 से एक होम तक पावर इस्टर सनु का रजिस्टेंस होना चाहिए यह इसका आई-एस के अंसार यह मानक रखा गया है यानिकि आप से नुब भी प्रस्थ पाइप का उद्देश क्या है इनोंने यह पूछ रखा है तो मैं बता दूँ जी आई-एपाइप का उद्देश भूच सनी हो जाने यानिकि अरतिंग तारक की सुरच्चा के लिए जी आई-एपाइप का मेर इस्टा होता है यानिकि आपसा नमरे विल्दी आइए यह बिडियो मैं बता दूँ अरतिंग का जो वीडियो है इसका बहुत यह अच्छे से एक्स्क्लेइशन किया गया है जरूर आफ उसको देखिये और वहां पर प्यूदी एप भी दिया है जो हमाई नोट से हैं उस नोट सा पीडिया आपको देदिया गया है तो सब्सक्राइब मैं रक्रोट बहुत हुआ हिंगा बता दू एक मैं करते हों चाहिए किस से बिजली का पर योग नहीं चाहिए तो मैं आपको बतादूं DC करण्ट का परियोग नहीं करना चाहिए यानि कि आप सब्सक्राइब भी विल भी राइट DC करण्ट फिर अगला हमारा प्रस्ना है साथियों कि भू संपर कर रहा है यानि कि आर्थिंग के लिए उप्यू हुई लो है सब्सक्राइब नहीं देखा आप इस वीडियो को ज्यादा सेयर किजिए और इसको आपने सब्सक्राइब नहीं किया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर जीए और यदि आपने मारे पूराने वीडियो को नहीं देखा आए तो आप पूराने वीडियो को भी देख ले सकते हैं हमारे इस्टरी सब्सक्राइब प्ले लिस्ट में आज के लिए वस इतना है तब तक लिए नमस्कार फिर मिलते हैं अपने अगले वीडियो में तब तक लिए वबाए जैहिं जैवाराइब